जो अब होती हैं 10, अपलाई करते हैं 10 लाख, एक क्लास है एक नए बैच में एक नए अच्छे कॉलेज में सीट्स होती हैं 50, अपलाई करते हैं 5 लाख, तो जो लोग, जो जो students हैं, जो अच्छी jobs में select होते हैं, अच्छे colleges में select होते हैं, उनमें ऐसा क्या खास है जो बाकी 99% students में नहीं है, यह request मुझे बहुत समय से parents की तरफ से आ रहा है, students की तरफ से आ रहा है, I thought I'll give you a very quick video, और मेरे आप जितने भी videos देखिएगा ना, they're all research based videos, we work really hard to give you real, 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 real quality, आप मेरे इवेंट में आए, तो हमें आप से दो दिन लगातार बात करूंगा, सुबह से शाम, रात, अगले दिन फिर से हम बात करेंगे, दो दिन, तीन दिन के लिए इवेंट में, but when it comes to videos, हमें आपको पाँ से तस मिनट में वो देना है, जो आपको रिली रिजल्स दे और तुरंत रिजल्स दे, so if you are a student, if you are parents to a student, or if you know somebody who know some students, then this video is really powerful video, students में कौन सी तीन चीज़ें, अगर students develop कर लें, so then they will be at the top of their game, their career will be good, their job will be good, their numbers will be good, like best student life में जो होना चाहिए, वो सब आपको मिलेगा, if you develop these three qualities, so this is Deepit Bhajaj, best selling author, motivational speaker and breakthrough trainer, and in this video, let us discuss quickly, कौन से वो तीन चीज़ें हैं, जो टॉप के students को बाकी students से अलग करती हैं, you use these three things, आपके marks अच्छे आएंगे, आप टॉप पे जाएंगे, आपका entrance exams clear होंगे, अच्छे, college में अच्छे हो जाएंगे, your career will be good, और जब आप जोब में जाएंगे, तब भी इन तीन चीज़ों को जाद रखिएगा, you will be among top 1%, highest paying employees, highest paid employees of your company, so if you are ready, let us begin now, number 1 is power of extra, I learnt this long back, आप वो करिये जो आप से उमीद की जाती है, और उसके बाद करिये थोड़ा सा extra, you do whatever is expected from you, and then do a little bit extra, आप वो करें जो आप से उमीद की जा रही है, और उसके बाद आप करें थोड़ा सा extra, और जो ये थोड़ा सा extra है ना, इसमें बहुत power है, दिखने में ये थोड़ा सा लगता है, बट ये कड़ कमाल देता है, अगर आपकी स्कूल में, आपके हूमवर्क में आपको कुछ चीज़ें करनी हैं, तो हूमवर्क पूरा कर लिजे, और फिर सिरफ 2, 3, 4, 5% extra कर लिजे, हर दिन, हर रोस, अगर आप किसी contest में हिस्सा ले रहे हैं, और जतनी तयारी बाकी सब करते हैं, उतनी आप भी कर लिजे, बट थोड़ी सी कर लिजे, एक्स्ट्रा, आप कोई music instrument बजाना सीखना चाहते हैं, और आपकी 2 घंटे की class होती है, सारे बच्चे वो 2 घंटे की class कर लेते हैं, आप 2 घंटे के बाद 10-15 मिनट extra थोड़े से रोज और लगा लिजे, अगर आप job interview की तयारी कर ले हैं, वहाँ पे भी same, आप किसी event की organizer हैं, और आप से उमीद की जाती है, कि आप दिन में 40 phone call करें, और आप 6 लोग है total, तो 6 के 6 लोग 40 call करेंगे, आप 40 की जगा 42 कर लो, 44 कर लो, 45 कर लो, and just do a little bit extra, उरे जो little bit extra है ना, धीरे धीरे, एक महीने ब 15 minutes extra, महीने बाद कितने हो जाएंगे मालूम आपको, 15 minutes into 30, 15 minutes extra into 30, you will have one whole day extra, it's very powerful my difference, इस एज में आपको मस्ती भी करने हैं, इस एज में आपको बहुत सारी चीजें एक साथ में करने हैं, तो आपको पढ़ाई भी करने हैं, करियर पी बनाना, extra curricular भी करना, events में पी पार्ट of things, right and a lot of emotional pressures, relationships, socials, friends and everything, in between all this, सिरफ मेरा एक रूल याद रखियें, इस एक रूल याद रखियें, इस एक दिन कामनी करना, दो दिन कामनी करना, make it a habit, and what is that rule, do whatever is expected from you, and then do a little bit extra, and I call it power of extra, दूसरी चीज जो आप सब करने चीजें, तो आप सब करने चीजें, तूसरी चीजे तो कौन सी किताबें पढ़ते हो, YouTube पे क्या देखते हो, कौन से ट्रेनिंग प्रोग्राम से टेंड करते हो, किन लोगों के साथ उठते बैठते हो, let me summarize you, three things, आपके दोस्त, जिनके साथ आप maximum समय बिताते हैं, books, आप कौन सी पढ़ते हैं, और तीसरी, आप कौन से वीडिय देखते हैं, first you decide your association and then your association will decide your future, if you ask me, आप पांच साल बद कहां जाएंगे, तो पांच साल के बाद आप जिंदकी में कहां होंगे, वो डिपेंड करता हैं, आप कौन से वीडियो चानल देखते हैं, किस तरह के लोगों के साथ उठते बैठते हैं, किस तरह के बाकी बच्चो with your association, जैसी संगत, जैसी रंगत, buds of same feathers flock together, association, like everything is energy, if you are surrounded with positive people, positive energy will come to you, if you are surrounded with negative people, positive चरी जाएगी, नेगटिव आजाएगी, thoughts are very powerful, thoughts are seeds, अगर आपकी कमपनी बुरी है, और वो लोग आपके मांद में कुछ थाट्स डाल रहे हैं, तो इस कांड आपके मांद में कुछ थाट्स बनेंगे, and then it will be too late, मैं चाहता हूँ, वो बैट सीड्स इना हैं आपके, उन बैट सीड्स आजाएंगे, तो फिर क्या करना है मेरे पास आना, I'll solve it, in one of our training programs, we do event को launch your dreams, students को कमाल का result मिलता है, launch your dreams में, यतने रुपए में आप एक popcorn, cold drink, और एक movie की टिकट लेंगे, उससे wife, retired, professional, job wale, employees, everybody comes to that workshop and they go back with a different kind of energy and they launch their dream, so number two, let me come back to the point, number one is power of extra, number two power of association, number three, master your emotions, master your emotions, I do high performance coaching for students, you know what happens, what is the biggest reason for their depressions, I tell you some of the reasons, उसने मुझे वेस्बुक पे unfriend कर दिया, मैं उसको इंस्टेग्राम पे फोलो करती थी लेकिन उसने मुझे फोलो करना बन कर दिया, unfollow कर दिया, मुझे उस ग्रूप से भार निकाल दिया, WhatsApp ग्रूप से मुझे भार निकाल दिया, I mean these are the reasons people are breaking up because of this reason, then उपर से affairs and breakups, breakups and affairs, like multiple affairs, multiple breakups, like it's a mess, I tell you social media, people say social media is the biggest time drainer, I tell you social media is not the biggest time drainer, your bad moods are your biggest time drainers, like the relationship is not going right, how to come out of it, people don't know, people come to us that I am feeling suicidal, why because my breakup with that girl or with that boy, it's not a point, this is not a reason for a suicide, my different, there's not a reason for you to feel bad, I mean we need to master our emotions, as a student, you will go through a lot of emotional changes every single day and you need to master your emotions and that is most important, that is really, really important, very, very important, so the third thing, if you have to work in life and being a student, if you want to go to the top of the career, you have a good job, you have a good college meditation, you have a good job, you have a good job, you have a good job in your job, you have a good performance or promotion, then remember my different, no other way, you need to master your emotions so I told you three things number one power of extra number two power of association and number three is master your emotions you will have phenomenal phenomenal career phenomenal life you will be at the top of your game thank you so much guys and if you found value in this video and you thought this video is awesome so all of the students you know your colleagues your classmates, batchmates, purana school university, college if you know your parents brothers, sisters, siblings anybody just share this video with the maximum people let them also come up in their lives sharing is the best thing you can do like this video comment this video and if you have not yet subscribed our channel Deepak Bajaj don't forget to subscribe this channel we have a lot of quality content research-based content world's best content you can bring in this channel this channel is called Deepak Bajaj and I'm with you always with you through my live training events our live training events are really really popular do call on any one of our numbers or you can visit my website deepakbujaj.biz and you will get to know what is the next event right I highly recommend launch your dreams as my most recommended event for students I mean every student must come and after 4 hours you will see your performance your results your results shoot up so parents should come with the students students should come with their parents to the workshop there are books there are videos there are social media there are live events there are speeches I'm there with you at your service we're working with one goal let us make this world a better place together let me help you maximum to help you fulfill all your dreams so keep shining keep sparkling go to the top don't stop till you are proud of yourself love you guys keep shining • zum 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 there झाल